देखिए <clears throat> बात हो रही है, होगी, हो नहीं रही है, motion of a car on a circular level road. Circular level road पहले मतलब समझिएगा, मतलब एक रोड है जो कि सर्कुलर ऐसे घूम रही है एक सर्कुलर पाथ पे, और लेवल रोड है मतलब फ्लैट है, ऐसे झुकी हुई नहीं है, ठीक है, और उस पर कोई कार चलनी है। अब उस कार को चलने के लिए हम एक्चुअली मेन निकालते हैं कि वो जब चलती है तो कौन-कौन से उस पर फोर्स लगते हैं, पहली बात तो, और उसकी सेफ स्पीड क्या है, मैक्सिमम सेफ स्पीड, मतलब किस स्पीड से आप उस पर चलें कि आप सेफ भी रहें और आप मैक्सिमम स्पीड से चल भी लें, ठीक है। तो पहले देखिए रोड बनाई जाए कि ये एक सर्कुलर रोड है, रोड ऐसे बनाई जाती है, ये एक सर्कुलर रोड है, ठीक है। तो सिंपल सी बात, इस सर्कुलर रोड का ये सेंटर इधर होगा, कहीं चेंज कर सकते हैं सेंटर, आप सेंटर तो चेंज नहीं कर सकते आप, तो यहाँ कहीं इसका एक सेंटर होगा, ठीक है, और यहाँ पर कोई कार ऐसे चल रही है। अब कार को हम फिलहाल तो अब ऐसे बनाई जा सकती है और कैसे बनाई जाए, ठीक है, बहुत ज़्यादा हो पहिया लगा दो तो पहिया लगाओ कहाँ पर, तो इसके अंदर आप बैठे हुए जो भी है, कार को ऊपर से देखिएगा थोड़ा सा, मतलब ऊपर से व्यू आप इसका देख रहे हैं। कार पर कौन-कौन से फोर्स लगेंगे, जब ऊपर से आप देखोगे ऐसे तो कार का वेट नीचे की ओर काम करेगा और रोड के द्वारा कार पर जो रिएक्शन फोर्स होगा वो ऊपर की ओर काम करेगा। तो हम फिलहाल अब इसमें ऐसे कैसे हम दिखा दें, थ्री डी डायग्राम में बहुत लोग बना लेते हैं, वो जो थ्री डी आर्टिस्ट होते हैं बना लेते हैं। तो हम फिलहाल इसका वेट नीचे की ओर दिखा रहे हैं एम जी, और ये नॉर्मल रिएक्शन ये है, तो हम नॉर्मल रिएक्शन का किससे इंडिकेट करेंगे, यहाँ पर एन से करेंगे। क्यों? क्योंकि सेंटर का जो, जो सर्कुलर रोड है तो हमको उसका रेडियस निकालना पड़ेगा, ठीक है। तो पहली बात आप जानते हैं कि कार जब मुड़ेगी तो जब कोई बॉडी सर्कुलर पाथ में मूव करती है तो उस पर एक फोर्स एक्ट करता है, क्या होता है, तो centripetal force acts on the car क्या है, centripetal force acts on the car, on the car F is equal to होता है M V square upon R. इस सेंट्रीपिटल फोर्स का जो नाम दिया है उन्होंने, उन्होंने एफ सी दिया है, जानबूझ के दिया है, बहुत सारे फोर्स इसमें एक्ट करेंगे। जरा देखिए ध्यान से, ये सेंट्रीपिटल फोर्स किधर काम करता है, सेंटर की तरफ। जरा ध्यान से समझिए, एक कंफ्यूजन यहाँ पर है। कार के बाहर बैठा हुआ एक व्यक्ति जो कार को देख रहा है, उसको लग रहा है कार सर्कुलर पाथ में मूव कर रही है, ठीक है, और उस पर सेंटर की तरफ एक फोर्स एक्ट कर रहा है। कार के अंदर जो बैठा हुआ व्यक्ति होगा और जब कार को मोड़ रहा होगा तो क्या उस पर यह फोर्स काम कर रहा होगा, उसको क्या महसूस होगा, उसको बाहर की तरफ फोर्स लग रहा होगा ना, तो आप कार को घुमाइए ना तो लगता है हमको उधर हम जो है गिरे जा रहे हैं, ऐसा लगता है ना। तो एक्चुअली में कार सेंट्रीपिटल फोर्स की वजह से आपको लगता है उस पर लग रहा है, उस पर एक बाहर की ओर फोर्स काम करेगा जिसको कहते हैं सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। एक्चुअली में ये वाला फोर्स इस पर काम कर रहा है, ये सेफ्टी, ठीक है, ये वाला नहीं काम कर रहा है। कार पर बाहर की तरफ एक फोर्स एक्ट कर रहा है और इसकी वजह से कार क्या हो रही है, बाहर की ओर भाग रही है, तभी तो स्लिप हो जाती है। अगर सेंटर की तरफ फोर्स एक्ट करता तो सर्कुलर पाथ में मूव करते वक्त अगर कार स्लिप करती, किधर करती, अंदर करती ना। तो अगर अंदर की तरफ फोर्स एक्ट कर रहा है, कार बाहर भाग रही है, हम तो बाहर भागेंगे। इसका मतलब सेंट्रीपिटल फोर्स उस पर जो काम कर रहा है वो कौन सा काम कर रहा है, ये, ये सेंट्रीफ्यूगल उस पर काम कर रहा है। आपको इसमें लिखना पड़ेगा कि कार पे बाहर से जो हमको देखने पे लगता है कि कार पर सेंट्रीपिटल फोर्स एक्ट करता है, लेकिन कार के अंदर बैठे व्यक्ति को जो फोर्स एक्सपीरियंस होता है वो कौन सा है, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। जरा सावधान। तो अब कार तो बाहर की ओर भागेगी, अब कार को रोकेगा कौन? कार के पहिए, ये पहिए पीछे अब ऐसे ही लग सकते हैं पहिए, हम, हम बना थोड़ी पाएंगे। कार को रोक कौन रहा है? अगर सेंट्रीफ्यूगल काम कर रहा है तो कार को स्लिप कर जाना चाहिए। फार्मूला होता है M V square upon R, R थोड़ा अच्छा बना लीजिए, हैं, इस पर एक, हैं, जिस समय कार मुड़ रही होगी सेंट्रीफ्यूगल की वजह से बाहर तरफ भाग रही होगी, लेकिन स्लिप नहीं कर रही है, मतलब गिरी नहीं कार। इसका मतलब रोका किसने, उसने किसने रोका? सेंट्रीपीटल कुछ होता ही नहीं है, फ्रिक्शन रोक रहा है उसको, ठीक है। सेंट्रीपीटल लग रहा है, बाहर वालों को लग रहा है सेंट्रीपीटल लग रहा है, लेकिन लग एक्चुअली कौन सा रहा है, सेंट्रीफ्यूगल। तो इसमें अंदर की तरफ एक फोर्स काम करेगा, ये से-, ये फ्रिक्शनल फोर्स होगा। यानी फ्रिक्शनल फोर्स जो कार पे एक्ट कर रहा है वो लिखते हैं frictional force acting, फ्रिक्श-, फ्रिक्शनल फोर्स एक्टिंग किसके किसके बीच, between car and, car and, uh, that road. अब पहले ये बताओ फ्रिक्शनल फोर्स जो एक्ट कर रहा है वो स्टैटिक फ्रिक्शन है या डायनेमिक फ्रिक्शन है? ध्यान से सोच के बताइएगा। इस पर जो फ्रिक्शनल फोर्स एक्ट करेगा वो स्टैटिक फ्रिक्शन है या डायनेमिक फ्रिक्शन है, काइनेटिक फ्रिक्शन है? ये उत्तर हुआ, इसे इसे कर दोगे। कौन सा फ्रिक्शन हुआ? इस पर जो फ्रिक्शन एक्ट करेगा वो फोर्स कैसा होगा, स्टैटिक फ्रिक्शन होगा या डायनेमिक फ्रिक्शन होगा? नहीं, आपको आइडिया है कि बस ऐसे बोल रहे हो?
एक्चुअली देखने से तो लगता है कि काइनेटिक होगा, लेकिन ये बताइए क्या, नहीं नहीं नहीं, कार तो चल रही है, क्या कार इधर चल रही है? इधर कार नहीं चल रही है, जिधर वो भागना तो चाहती है उधर, लेकिन कार उधर जा नहीं रही है, कार तो ऐसे चल रही है ना। तो ये कौन सा फ्रिक्शन काम करेगा? ये, ये स्टैटिक फ्रिक्शन काम करता है। तो स्टैटिक फ्रिक्शन कितना होगा? एफ एस बराबर mu S into R, reaction force. Reaction force यहाँ क्या माना गया है? एन, तो म्यू एस इंटू एन, और एन की वैल्यू किसके इक्वल है? Mu S into M G. अब जरा सावधान, ये जो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स है ये कार को बाहर की ओर धक्का मार रहा है, और सेंट्रीपीटल, ए, सॉरी, सेंटर की तरफ जो उसको खींच के रख रहा है वो कौन है? Frictional force. तो सेफ ड्राइव के लिए आपका, आपका जो फोर्स होना चाहिए सेंट्रीफ्यूगल, वो इसके बराबर या इससे कम होना चाहिए। भाई बराबर होगा तो इधर ना इधर जाएगी ना इधर जाएगी, लेकिन अगर आपका ये वाला फोर्स कम हो गया तो कार उधर की ओर भाग जाएगी, ठीक है। तो for the safe drive, safe drive जो आपका दैट, uh, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स है वो that should be less or equal to static friction force. ये कॉन्सेप्ट समझ में आया पक्का ना? ये कॉन्सेप्ट समझ में आ गया ना? तो एफ सी क्या है? M V square upon R, M V square upon R is less or equal to F S कितना है? Mu S into M G. ये नोट करिए, इसको काटेंगे पीटेंगे। इस कहानी को थोड़ा लिखना पड़ेगा कि when inside the car the persons experience the centrifugal force that is acting outward to the circular path, ठीक है, और ड्यू टू दिस फोर्स ये कार बाहर की ओर स्लाइड जो है स्लिप कर जाती है। अब देखो ध्यान से, इसको सॉल्व कर लेते हैं और एक और अच्छी सी बात सीख लेते हैं इससे। यानी कि ये क्या होगा, एम एम कट जाएगा ना ऐसे, क्यों, आर को उधर ले जाओ तो V square is less or equal to mu S G R, तो V is less or equal to under root mu S G R, यानी आपकी वेलोसिटी इस वैल्यू आर, इस वैल्यू से या तो बराबर हो या इससे कम हो। अगर इससे ज़्यादा आपकी वेलोसिटी होगी तो कार स्लिप कर जाएगी, बाहर की ओर भाग जाएगी, स्किड कर जाना, ठीक है। अब ज़रा समझिए, आपने देखा होगा कहीं पर रोड अगर टर्न हो रही है तो आप जी तो वहाँ चेंज नहीं कर सकते, चेंज कर लोगे, वहाँ का रेडियस चेंज कर लोगे, कार का रेडियस, जो रोड का रेडियस है वो तो यही रहेगा ना, और म्यू एस भी नहीं चेंज कर सकते आप, तो आपको बैलेंस क्या करना पड़ेगा, वी। तो अक्सर आपने देखा होगा रोड वगैरह पे लिखा होता कर्व हेड, स्पीड लिमिट इतनी, लेकिन वो अलग की बात, हम मानते नहीं, हम लिखे लिखा रहने दीजिए रूल्स ऑफ द रोड की ऐसी की तैसी, क्यों? क्योंकि हम मैं पावरफुल हूँ।
कुछ ऐसी कंट्रीज हैं, अगर उन्होंने कहा यहाँ चालीस की रफ्तार है तो चालीस की रफ्तार होनी चाहिए, इकतालीस मतलब चालान। तो यहाँ तो मतलब आप इकतालीस को चाहे पाँच सौ कर दो, अगर आप पावरफुल हैं तब ठीक हो, अगर आप मास्टर हैं नियम का पालन करिए वरना मुर्गा बना दिए जाओगे। क्यों भाई, नियम पालन होना चाहिए ना, ठीक है। तो ये स्पीड लिमिट वहाँ लिखी रहती, कर्व एहेड, उसमें लिखा होता कर्व एहेड, एहेड माने होता है चालू होना, नहीं मालूम। जैसे कानपुर शुरू हो गया है, क्या बोलेंगे, आप जा रहे हैं कानपुर, रास्ते में आपने यहाँ लिखा कानपुर शुरू हो गया है, पापा कानपुर शुरू हो गया यहाँ से, तो क्या लिखोगे, कानपुर स्टार्टेड, का मोटरसाइकिल लेके चल रहा कानपुर लखनऊ की तरफ, कानपुर एहेड, एहेड वर्ड आता है। तो लिखा उसमें रोड पे लिखा था कर्व एहेड स्पीड लिमिट फोर्टी। अब कुछ गवर्नमेंट ने किया है, गवर्नमेंट तो मतलब नियम तो हर जगह बनते हैं, नियम को फॉलो कौन कराता है, फॉलो कराने वाले को पचास रुपये चाहिए, चाहिए मतलब चाहिए ही, ऐसा थोड़ी होता है, ठीक है। तो ये समझ में आ गई बात। तो ये हो गया motion of a circular level road. अब एक लफड़ा ये हुआ कि भाई सर्कुलर रोड पे हम चल रहे हैं, लेवल रोड है और स्पीड एक फिक्स है, और हम चाहते हैं कि हम तो भाई बड़ी बड़ी गाड़ियाँ खरीदते हैं, हैं? उस गाड़ियों का एडवर्टीजमेंट लिखा हुआ है दस सेकंड के अंदर सौ की रफ्तार ले लेती है। एक लोगों ने गाड़ी खरीदी कि आंसर कितने की होगी, तो अपनी आइडिया बताई हमने, तो उन्होंने, तो पच्चीस इतने लाख की, हम कहा बहुत चूती आदमी हो, हम कहें क्यों, हमका चार लाख की इतने में छः आल्टो आ जाती हैं और छप्पन छः तीस तीस आदमी चलते हैं उसमें। <laughs> एक ने कहा मतलब वो पाँच ही लोग आएंगे, ठीक है। वे हम तो अपने आल्टो में बैठते हैं तो हमको उसमें बिल्कुल फरारी का ही मज़ा आता है, ठीक है। तो अब प्रॉब्लम है कि हमारी गाड़ी तो एक न एक सेकंड में साहब सौ की रफ्तार ये ले लेती है। हमका आप यहाँ, यहाँ की रोड पे करके और एक सेकंड सौ की रफ्तार लेके दिखाओ, तुम सौ की रफ्तार से शहर के अंदर चल नहीं सकते, रफ्तार तो और अदर, अदर की बात है। तो मतलब क्या है, जिस सड़क पे सौ की रफ्तार में हम चल नहीं पाएंगे तो सड़क पे ऐसी गाड़ी लेने का क्या मतलब है, इससे बढ़िया तो वाला ई रिक्शा ले लो। तो हमने क्या किया भाई, अब, अब देखिए, अब ये तो एक, एक मिनट, अब तो ये लिमिट अब एक फिक्स वैल्यू हो गई कि इससे ज़्यादा स्पीड से गाड़ी नहीं चला चाहते हैं। अब अगर ज़्यादा स्पीड से गाड़ी चलाना चाहें तो क्या करेंगे हम, उसके लिए हमको रोड के साथ कुछ छेड़खानी करनी पड़ेगी। हम रोड को बैंक करके दिखाएंगे, ठीक है, वो बाद में बताते हैं। एक बात और यहाँ समझ लीजिएगा, अब आप कहेंगे ये बताइए, चले स्पीड लिमिट चालीस है, ठीक है, ये, ये इससे कैलकुलेट की गई है, हम पचास कर देते हैं, कभी-कभी साठ कर देते हैं, कभी सत्तर कर देते हैं, तभी हम स्लिप नहीं करते। गाड़ी थोड़ा बाहर खिसक जाती तब भी स्लिप नहीं करते, गाड़ी पलटती नहीं। क्यों? उसका रीज़न है ना, आप भाई रोड चौड़ी होती है, आप यहाँ पर हैं, सेंटर से आपकी गाड़ी की रेडियस ये है ना, जब रोड जरा सा भी सड़क से वो आपकी गाड़ी जब स्लिप की तो गाड़ी यहाँ कहीं पहुँच गई हल्की सी किनारे, तो रेडियस क्या हो गई, बढ़ गई ना, तो आर बढ़ गई तो M V square upon R, R बढ़ गया ना, तो ये सेंट्रीफ्यूगल फोर्स कैसा हो गया, घट गया, घट गया ना। और आपको बाहर की ओर धक्का कौन मार रहा था, तो घट गया ना, इसलिए आपकी गाड़ी स्लिप नहीं करती, ठीक है।
बोले अच्छा तो हम और स्पीड कम कर दें तो मरो जा करके, फिर तो स्पीड ज़्यादा कम नहीं ज़्यादा कर दें, ना और ज़्यादा कर दें और ज़्यादा कर दें जब तक पलट न जाए तो मरो। एक लिमिट तक है, उससे ज़्यादा आप नहीं कर सकते। तो ये है कंसेप्ट, ठीक है, नोट कर लीजिए इसको।